हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम mahabharat कथा के छठे पाठ को पढ़ेंगे। पाठ का नाम है kunti. इस पाठ में हमें बताया है कि यदुवंश के एक बहुत प्रसिद्ध राजा थे, यानी कि जाने माने राजा थे, जिनका नाम था Shursen. Shursen श्री कृष्ण भगवान के दादाजी लगते थे। उनकी एक पृथा नाम की बेटी थी। पृथा के गुण और रूपों की चर्चा दूर दूर तक फैली हुई थी। Shursen के फुफेरे भाई यानी कि Shursen जी की बुआ के बेटे kunti भोज की कोई संतान ना थी, यानी कि उनके घर कोई बाल बच्चा या औलाद नहीं थी। Shursen ने kunti भोज को वचन दिया था, यानी कि वादा दिया था कि उनकी जो भी संतान होगी, पहली जो भी संतान होगी, वह उसे kunti भोज को गोद दे देंगे। उसी वादे के अनुसार Shursen ने kunti भोज को पृथा को गोद दे दिया। kunti भोज के यहाँ आने पर पृथा का नाम kunti पड़ गया। चूंकि अब वो kunti भोज की बेटी बन गई थी तो इसलिए उनका नाम kunti पड़ गया था। फिर एक बार ऋषि दुर्वासा kunti भोज के यहाँ पधारे, यानी कि आए। kunti ने एक साल तक बड़ी सावधानी और सहनशीलता के साथ उनकी सेवा शुश्रूषा की, यानी कि उनकी सेवा और देखभाल की। उनकी सेवा से प्रसन्न होकर, यानी कि खुश होकर, ऋषि दुर्वासा ने उसे उपदेश दिया और बोले, kunti भोज कन्या, यानी कि kunti भोज की कन्या, तुम किसी भी देवता का ध्यान करोगी तो वह अपने ही समान एक तेजस्वी पुत्र तुम्हें प्रदान करेगा। यानी कि अगर तुम किसी देवता को स्मरण करोगी तो वह अपने ही समान एक तेज वाला पुत्र तुम्हें प्रदान करेगा। लेकिन kunti को इस बात पर विश्वास नहीं होता, तो वह इसकी परख यानी कि जांच करने के लिए सूर्यदेव को स्मरण करती हैं और मंत्रों का उच्चारण करती हैं। तो फिर सूर्यदेव प्रकट होते हैं और वह kunti को एक तेजस्वी और सुंदर बालक सौंप देते हैं, जो कि जन्मजात यानी कि बचपन से ही कवच और कुंडलों से सजा हुआ होता है। और फिर वही बालक आगे जाके karn के नाम से विख्यात हुआ। लेकिन अब kunti की शादी नहीं हुई थी। अब kunti को लोक निंदा का डर सताने लगा कि मेरा विवाह नहीं हुआ और पुत्र हो गया तो मेरी बदनामी होगी। तो इस डर से उन्होंने बच्चे को छोड़ने का फैसला लिया और उसे, उस बच्चे को एक पेटी में बंद किया और गंगा नदी में बहा दिया। फिर वो बच्चा बहुत आगे बहता गया नदी में। फिर एक अधिरथ नाम के सारथी की नज़र उस पर पड़ती है। वह पेटी को निकाल लेता है और खोलकर देखता है कि उसमें एक सुंदर बच्चा सो रहा है। फिर अधिरथ की भी कोई संतान नहीं होती, वह निसंतान होते हैं, तो वह उस बच्चे को पाकर बहुत खुश होते हैं। तो इस तरीके से जो सूर्य का पुत्र था, suryaputrakarn, वो एक सारथी के घर में पलने लगता है। फिर कुछ समय बीतता है और kunti विवाह योग्य हो जाती हैं, तो राजा kunti भोज उनके लिए एक स्वयंवर रचाते हैं।
उस स्वयंवर में देश विदेश से बहुत सारे राजकुमार आते हैं। हस्तिनापुर के राजा पांडु भी उस स्वयंवर में शामिल होते हैं। kunti उन्हीं के गले में अपनी वरमाला डालती है और उन्हें अपना पति चुन लेती है। महाराज पांडु का kunti से ब्याह हो जाता है, यानी कि शादी हो जाती है और वह kunti के साथ हस्तिनापुर लौट आते हैं। लेकिन उन दिनों क्या होता है कि जो राजा महाराजा होते हैं, राजवंश के लोग होते हैं, वो एक से ज़्यादा शादी कर सकते थे, उनमें एक से ज़्यादा शादी करने का रिवाज था। तो इसी रिवाज के चलते पितामह भीष्म ने महाराजा पांडु को सलाह दी कि वह मद्रराज की कन्या यानी कि बेटी माद्री से शादी कर लें। तो इस तरीके से वह दूसरी शादी कर लेते हैं और उनकी दो पत्नियाँ हो जाती हैं, एक kunti और दूसरी माद्री। फिर एक दिन महाराजा पांडु जंगल में शिकार खेलने जाते हैं। वहीं दूसरी ओर उसी जंगल में एक ऋषि दंपति यानी कि पति पत्नी वन विहार कर रहे होते हैं, यानी कि उसमें घूम रहे होते हैं। लेकिन महाराजा पांडु इस बात से अनजान होते हैं और वह उन पर तीर चला देते हैं और तीर के लगने से उस ऋषि दंपत्ति की मृत्यु हो जाती है। लेकिन मरने से पहले वह महाराजा पांडु को शाप देते हैं कि जब भी तुम अपनी पत्नी के साथ मिलन या समागम करोगे तो तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। और जो ऋषि उन्हें श्राप देते हैं उनका नाम होता है किंदम ऋषि। तो किंदम ऋषि उन्हें मरने से पहले श्राप देते हैं। जब पांडु को पता चलता है कि उनके हाथों किसी ऋषि दंपत्ति की मृत्यु हो गई है तो उन्हें बड़ा दुख होता है और वह अपनी भूल से निराश होकर नगर लौटते हैं और पितामह भीष्म और विदुर को राज्य का कार्यभार सौंपकर अपनी पत्नियों के साथ जंगल में जाकर रहने लगते हैं और ब्रह्मचारी जैसा जीवन व्यतीत करते हैं। लेकिन kunti देखती हैं कि महाराजा को संतान की इच्छा है, लेकिन ऋषि के शाप के कारण वह संतान उत्पत्ति नहीं कर सकते। तो फिर वह ऋषि दुर्वासा से मिले हुए वरदानों का जिक्र महाराजा पांडु से करती हैं और फिर kunti और माद्री देवताओं के अनुग्रह से पांच पांडवों को प्राप्त करती हैं, यानी कि वह देवताओं का स्मरण करती हैं और देवता उन्हें पुत्र देते हैं। तीन होते हैं kunti के और दो होते हैं माद्री के। तो इस तरीके से अब महाराजा पांडु के पांच पुत्र हो जाते हैं और वह उसी जंगल में ऋषि मुनियों के साथ पलने बड़े होने लगते हैं। फिर अपनी दोनों पत्नियों के साथ और बेटों के साथ महाराजा पांडु कई वर्ष तक उस वन में यानी कि जंगल में रहते हैं। लेकिन वसंत ऋतु होती है जिसमें पत्ते झड़ते हैं, पेड़ पर नए नए पत्ते आते हैं, मौसम बड़ा सुहावना होता है, ठीक है, सारा जंगल आनंद में डूबा हुआ लगता है। तो महाराजा पांडु माद्री के साथ वन विहार कर रहे होते हैं, यानी घूम रहे होते हैं, ठीक है, प्रकृति की इस उद्गारमय सुषमा को निहार रहे थे, जो प्रकृति का जो उत्साह भरा हुआ था, ठीक है, जो आवेश था उसमें, उसके साथ और उसकी सुंदरता को निहार रहे होते हैं, देख रहे होते हैं। लेकिन ऋषि का श्राप का असर उन पर हो जाता है, क्योंकि उनसे मिलन करते हैं, समागम करते हैं, उन पर उसका असर हो जाता है और उनकी तुरंत मृत्यु हो जाती है। अब माद्री को बड़ा दुख होता है कि उनके पति की मृत्यु उनकी वजह से हो गई है, तो वो भी अपने प्राण त्याग देती हैं और उनकी भी मृत्यु हो जाती है।
और जब इस दुर्घटना का पता kunti और पांडवों को पता चलता है तो उनकी दुख की सीमा नहीं रहती, उन्हें बहुत दुख होता है। लेकिन वन के ऋषि जो मुनि होते हैं वो उन्हें बड़ा समझाते हैं, शांत कराते हैं और फिर उन्हें हस्तिनापुर ले जाकर पितामह भीष्म को सौंप देते हैं। और जब वह उन्हें युधिष्ठिर को वहाँ जाके सौंपते हैं, यानी कि पांडवों को ले जाते हैं हस्तिनापुर, तो युधिष्ठिर की जो उम्र होती है वो होती है सोलह साल। और फिर यहाँ पे बताया कि हस्तिनापुर के लोगों ने जब ऋषि मुनि से सुना कि Pandu की मृत्यु हो गई है तो उनके भी दुख की सीमा नहीं रहती। और पोते की मृत्यु पर शोक करती हुई सत्यवती, यानी कि उनकी जो दादी होती है Maharaja Pandu की सत्यवती, वो अपनी दोनों विधवा पुत्र वधुओं, यानी कि अपनी दोनों जो उनकी बहू होती हैं अंबिका और अंबालिका, उनके साथ जाकर जंगल में रहने लगती हैं। और फिर तीनों वृद्धाएं कुछ दिन तपस्या करती हैं। जो तीनों उम्र दराज जो महिलाएं होती हैं वो तपस्या करती हैं और फिर स्वर्ग सिधार जाती हैं। और यहाँ पे बताया है कि इस तरीके से वह अपने कुल में जो छल प्रपंच होता है या अन्याय होने वाले थे उन्हें उन्हें देखना नहीं पड़ता। यानी कि जो कौरव और पांडवों का युद्ध होता है, जो चालसाजियाँ चली जाती हैं, वो यह सब उन्हें नहीं देखना पड़ता, वरना उन्हें और ज़्यादा दुख होता। इससे पहले ही वह स्वर्ग सिधार गई। तो इस तरीके से हमारा ये पाठ खत्म होता है। I hope chapter समझ आया हो। Thank you.